प्रिय भक्तों, इस दुनिया में जितने जीव हैं, देवता, मनुष्य, पशु, पक्षी, कोई किसी का पिता, कोई किसी का पुत्र नहीं है। अपने अपने किए हुए कर्म का फल भोगने के लिए इस पृथ्वी पर कभी पिता के रूप में आते हैं, कभी पुत्र के रूप में आते हैं। इसके बारे में राजा चित्रकेतु की एक हम कथा कहेंगे। अगर मेरे द्वारा कही गई कथा आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही घंटी के निशान को दबाना नहीं भूलिएगा। बहुत प्राचीन काल में सूर सेन देश में एक चित्रकेतु नाम के एक राजा थे। राजा की बहुत सी सुंदर रानियाँ थी, परंतु किसी रानी के पास कोई संतान नहीं थी। वंश नष्ट होते देखकर राजा बराबर चिंता में रहते थे, उनको नींद तक नहीं आती थी। एक बार महर्षि अंगिरा महर्षि ऋषि उनके यहाँ पधारे। महर्षि तो उनको तत्व ज्ञान देने आए थे, किंतु उन्होंने देखा, महर्षि अंगिरा ने देखा कि राजा को मोहबस पुत्र पाने की प्रबल इच्छा है। ऋषि ने सोच लिया कि जब यह पुत्र वियोग से दुखी होगा तभी इसमें वैराग्य होगा और तभी कल्याण के सच्चे मार्ग पर चलने जोग होगा। अतः राजा की प्रार्थना पर ऋषि ने त्वष्टा देवता का यज्ञ किया और यज्ञ से बचा अन्न देकर यह कह दिया कि इसको तुम किसी रानी को दे देना। महर्षि ने यह भी कहा कि इससे जो पुत्र होगा वह तुम्हें हर्ष और शोक दोनों चीज देगा। उस अन्न को एक रानी खाई, उस अन्न को खाकर राजा की एक रानी गर्भवती हुई, उस, उसके एक पुत्र हुआ। राजा तथा प्रजा दोनों को अपार खुशी हुआ। अब पुत्र स्नेहवश राजा उसी रानी से अनुराग करने लगे। राजा की उपेक्षा से उनकी दूसरी रानियों के मन में डाह उत्पन्न हो गई। स्वाभाविक भी है, सौतिया डाह तो होता ही है। सबने मिलकर उस नवजात और रानी ने मिलकर एक दिन उस नवजात बालक को एक दिन विष दे दिया, जिसके कारण वह बच्चा मर गया। बालक की मृत्यु से शोक के मारे राजा पागल से हो गए। राजा को ऐसी विपत्ति में पड़ा देखकर उसी समय वहां देवर्षि नारद जी महर्षि अंगिरा के यहाँ पधारे। वे राजा को मृत बालक के पास परे देखकर समझाने लगे, राजन, तुम जिसके लिए इतने दुखी हो रहे हो वह तुम्हारा कौन है? इस जन्म से पहले वह तुम्हारा कौन था? अब आगे यह तुम्हारा कौन रहेगा? यह पिता पुत्र का जो संबंध है ये कल्पित है। ये शरीर न जन्म के पूर्व थे न मृत्यु के पश्चात रहेंगे, अतः तुम इनके लिए शोक मत करो। राजा को ज्ञान देने के लिए देवर्षि नारद ने जीव का आह्वान करके बालक को जीवित कर दिया और राजा से कहा, जीवात्मन देखो, बालक को जीवित करके बालक को कहा कि जीवात्मन देखो, ये तुम्हारे माता पिता बंधु बांधव तुम्हारे लिए व्याकुल हो रहे हैं, तुम इनके पास क्यों नहीं रहते? तो जीवात्मा ने कहा, ये किस किस जन्म में मेरे माता पिता हुए थे? मैं तो अपने कर्मों का फल भोगने के लिए देवता, मनुष्य, पशु, पक्षी आदि योनियों में अनंत काल से जन्म लेता आ रहा हूँ। सभी जीव परस्पर कभी पिता, कभी पुत्र, कभी मित्र, कभी शत्रु बनते हैं। ये लोग मुझे अपना पुत्र मानकर रोते क्यों हैं? शत्रु मानकर प्रसन्न क्यों नहीं होते? आत्मा तो कभी मरता नहीं, वह नित्य है और शरीर नित्य है नहीं, फिर ये लोग क्यों व्यर्थ रो रहे हैं? राजपुत्र का जीवात्मा इतना कहकर चला गया। उसकी बातों से राजा का सब मोह दूर हो गया। मृतक का अंत्येष्टि संस्कार करके और राजा शांत हो गए। महर्षि अंगिरा और देवर्षि नारद जी से भगवत प्राप्ति का साधन प्राप्त कर भगवान की आराधना करने लगे। कुछ ही समय में वे विद्याधरों के स्वामी हो गए। विद्या के बल से मनोगति के अनुसार भगवान शेष के समीप पहुंच गए। यहाँ उन्होंने सनत कुमार आदि महर्षियों से सेवित संकर्षण भगवान के दर्शन किए। दयामय भगवान ने चित्रकेतु को परम तत्व का उपदेश दिया। बहुत दिनों के बाद यही चित्रकेतु भगवती पार्वती की अवज्ञा करने के कारण त्वष्टा के यज्ञ में दक्षिणाग्नि से वृत्तासुर के रूप में प्रकट हुए। बोलो जय श्री हरि विष्णु, जय श्री हरि विष्णु, जय श्री हरि।